Hello students, welcome to my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रीवियस ईयर पेपर में बॉटनी के प्रीवियस ईयर पेपर की। तो अगर आप भी अंडर ग्रेजुएट साइंस यानी कि बीएससी कर रहे हैं uprtou से और आपके सब्जेक्ट में भी है बॉटनी, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम, अ, बीएससी के पेपर्स अवेलेबल कराइए, जिसमें कि जूलॉजी, बॉटनी, इन सब के पेपर्स भी आप दे दीजिए। तो गाइज देखिए, जो जो पेपर मेरे पास अवेलेबल होते रहेंगे वो मैं आपको प्रोवाइड करती रहूँगी। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट uprtou से रिलेटेड आपके लिए मिस नहीं होने वाली है। मैं यहाँ पर आपको सिर्फ आपके लिए यूजफुल वीडियो जो आपके लिए नेसेसरी है जानी वही प्रोवाइड करती हूँ। आपको टाइम वेस्ट करने के लिए कोई भी यहाँ पर वीडियो नहीं मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ क्वेश्चन पेपर को। गाइज देखिए, यहाँ पर सब्जेक्ट आपका बॉटनी है और आपका कोर्स का शीर्षक अगर बात करी जाए, यहाँ पर देखिए मुझे इतना कंफर्म नहीं होता ये आपका सेकंड सेमेस्टर में आएगा या थर्ड में आएगा, क्योंकि मैं पूरा प्रॉस्पेक्टस चेक नहीं करती हूँ। जैसे ही क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हो जाता है, ये चीज़ आपको चेक करनी है कि अगर आपके सब्जेक्ट का कोर्स का टाइम मान लीजिए आप सेकंड सेमेस्टर में है तो आपको यहाँ पर अपने कोड वगैरह नहीं मैच करने हैं इतने, आपको देखना है अपने कोर्स का टाइटल। आपके कोर्स का टाइटल अगर यही है तो मान लीजिए ये क्वेश्चन पेपर आपका ही है, क्योंकि most of the question paper आपके सेम भी रहते हैं। मान लीजिए आपने सर्टिफिकेट कोर्स करा सिंगल सब्जेक्ट से और उसमें आपका बॉटनी है, तो आपके सिंगल सब्जेक्ट के अंदर भी और कोर्स का टाइटल आपका Plant Diversity है, तो उस कोर्स के अंदर भी, उस सब्जेक्ट के अंदर भी आपका यही question paper same to same आएगा। तो यहाँ पर चलिए बात कर लेते हैं मार्क्स की। तो 70 मार्क्स का ये पेपर होता है और आपको 3 आवर्स का इसमें टाइम मिलता है। 6 क्वेश्चन आपको टोटल अटैम्प्ट करने होंगे। 3 क्वेश्चन सेक्शन ए में से, एक क्वेश्चन सेक्शन बी में से और 2 क्वेश्चन आपको सेक्शन सी में से करने होंगे। वर्ड लिमिट, एग्जाम पैटर्न, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेंगी आपके एग्जाम के लिए, ये भी आपके साथ वीडियो में शेयर करूंगी। तो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे वीडियो लाइक करिएगा। इसके अलावा आप कैसे अपने एग्जाम्स में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, इसके लिए भी मैंने वीडियो चैनल पर अवेलेबल कराई हुई है, आपने चेक नहीं करी है तो वो भी देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, अदरवाइज आप सर्च करके भी चेकआउट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करती हूँ आगे। तो यहाँ पर आपका सेक्शन ए है, थोड़ा सा ब्लर है, मैं आपको रीड करके सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगी। सेक्शन ए का जो होता है आपका गाइस वो 48 मार्क्स का होता है, इनके 3 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, 16 मार्क का आपके से एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। यहाँ से टोटल 3 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। वर्ड लिमिट हर क्वेश्चन के लिए रहेगी 500 टू 800 वर्ड्स। तो इस वर्ड लिमिट के लिए जो आपको अपना आंसर लिखना चाहिए वो 4 टू 5 पेजेस का आप लिख सकते हैं। आप 4 एंड हाफ भी लिखते हैं तो वो भी आपके लिए इनफ रहेगा। 5 पेज तक आप उसे एक्सटेंड कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम अवेलेबिलिटी है। तो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन जो आप में से लॉन्ग्स में पूछा गया था वो था give a comparative account of male gametophyte of Cycas and Pinus. इसको आप हिंदी में बाइलिंगुअल आपका क्वेश्चन पेपर आता है, हिंदी वाले स्टूडेंट्स हिंदी में इसको रीड आउट कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा गया था give an account of tissue system in angiosperm, यानी कि आवर्त बीजी के उत्तक तंत्र का वर्णन कीजिए। बात करी जाए थर्ड क्वेश्चन की तो आपसे पूछा गया था give salient features of family Asteraceae, इसको आप रीड कर लीजिएगा। Give botanical names of 5 economically important plants of the family, यानी कि इसमें आपका हिंदी में दिया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं आपकी तो फोर्थ क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, give an outline of Bentham and Hooker system of classification, discuss the merits and demerits. देखिए ये गाइज आपका जो बैंथम वाला क्वेश्चन है ये रिपीट हो चुका है आपके प्रीवियस ईयर्स में भी। तो ये 22 का जैसे कि आपका पेपर है, इससे वाले पहले वाले सेशन में भी आपका ये question same to same repeat हुआ था। तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे देखने के लिए मिल जाएंगे जो हर साल आपके क्वेश्चन पेपर में सेम आते हैं, या फिर ये कह लीजिए जैसे यहाँ पर टॉपिक आपने देख लिया हुकर्स और बेंथम से क्वेश्चन पूछा है, तो इसी को घुमा फिरा के नेक्स्ट जो आपका सेशन रहेगा 23 वाला कह लीजिए, तो उसके अंदर भी घुमा फिरा के इन्हीं टॉपिक से आपके मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो प्रीवियस ईयर करना uprtou में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है अपने एग्जाम को अच्छा स्कोर करने के लिए। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन जो कि सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, यहाँ से पूछा गया था describe anomalous secondary growth in Bignonia stem. यहाँ पर सेक्शन ए कंप्लीट होता है। Now move on to section B. 10 marks का एक क्वेश्चन इसमें आपको अटेम्प्ट करना होगा। वर्ड लिमिट 150 टू 300 वर्ड्स आपको दी गई है। इस वर्ड लिमिट के लिए आपको अपना आंसर 2 टू 3 पेजेस या फिर टू एंड हाफ पेजेस में आपको लिख देना चाहिए, इतना आपके लिए इनफ रहेगा। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ जिम्नोस्पर्म्स आपको लिखनी थी, यानी कि जिम्नोस्पर्म का आर्थिक उपयोगिता आपको वर्णन करना था। सेवेंथ क्वेश्चन था give an account of primary and secondary structure of root. Again ये सेम क्वेश्चन शॉर्ट नोट्स में पिछले साल आपका पूछा गया था, आपका इस रूट से रिलेटेड। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन की बात करते हैं। तो आपका सेक्शन सी स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर आपको शॉर्ट आंसर्स लिखने हैं और वर्ड लिमिट रहेगी आपकी 50 टू 100 वर्ड्स। तो इस वर्ड लिमिट के लिए जो आपको अपना आंसर लिखना चाहिए वो to one to one and half page का आप लिख सकते हैं। इतना आप आंसर लिखते हैं तो आपके लिए इनफ रहेगा। 1 पेज का भी आप इसको छोड़ सकते हैं। 6 मार्क का एक क्वेश्चन है। Most of the question short question इसमें आपसे पूछे जाते हैं शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए। तो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था और चॉइसेस आके आपको पूरे क्वेश्चन पेपर में देखने के लिए मिल जाएगी हर सेक्शन के अंदर। फर्स्ट क्वेश्चन था fern like characters of Cycas, आपको नोट लिखना था। सेकंड था polyembryony in Pinus. Again Pinus से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में बार बार रिपीट होते हैं, हिंदी में आप रीड कर सकते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन था distinguish between Baricaceae and Malvaceae family. उसके बाद आपका था describe controlled root of cycas, cycas coralloid, sorry coralloid roots of Cycas. आपकी बुक में आपके इनके आंसर्स ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएंगे, तो यहाँ पर इसलिए आंसर इंक्लूड करे नहीं गए हैं। और वैसे मैं बायोलॉजी बैकग्राउंड की नहीं हूँ जो मैं आपको आंसर क्लियर कर सकूँ, और वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगी अगर आपके साथ आंसर भी शेयर करे जाएंगे। ये आपको आपकी बुक्स में ईजिली मिल जाता है, वहाँ से सर्च आउट कर लीजिए। और एग्जाम के लिए एक टिप रहेगी, इसके अलावा टिप की वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड करी हुई है, फिर भी यहाँ पर बता देती हूँ आपको। सेक्शन सी जो होता है अपने एग्जाम पेपर में, अगर आपको इजीली आता है, अच्छा आता है, अच्छे तरीके से क्लियरली आपको पता है आंसर, तो आप उसको पहले अटेम्प्ट करिए, क्योंकि देखिए 2 पेज लिखने से ही आपके यहाँ पर 12 मार्क्स सिक्योर हो जाते हैं, तो उसमें आपकी टाइम सेविंग होती है। बाकी आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जो सेक्शन आपको आता हो पहले आप उसे भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो गाइज ये था पूरा question paper. I hope video helpful रही होगी, रही है तो लाइक करें। कौन सा क्वेश्चन पेपर आपको चाहिए कमेंट सेक्शन में बताइए, अवेलेबल हो पाएगा ज़रूर आपके लिए लेकर आऊँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।